वहीं खेलों की दुनिया से आ रही इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता दे विराट कोली ने T20 फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ने का एलान कर दिया आपको बता दे कि T20 वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ने का फैसला किया है विराट कोली ने शेसाथ उन्होंन आपको बताते हैं कि बंडे के कप्तान वो पहले की तरह बने रहेंगे टेस्ट के कप्तान भी वो पहले की तरह बने रहेंगे लिकिन अब वो T20 में कप्तानी करते हुए नजर नहीं आएंगे तो इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि जो फेल की दुनिया से आ रही है विराट कोली ने कप्तानी छोड़ने का एलान कर दिया है विराट कोली ने ट्वीट कर ये एलान किया है जहाँ पर उन्होंने जानकारी रेते हुए बताया है कि आप वो बल्लेवाजी पर जादा फोकस करना चाहते हैं हलाकि वो पहले की तरह टेस्ट फॉर्मेट में कप्तान बने रहेंगे पहले की तरह वो बन्डे फॉर्मेट में कप्तान बने रहेंगे लेकिन T20 वर्ल्ल कप के बाद वो T20 फॉर्मेट से कप्तानी छोड़ देंगे तो ये बड़ी जानकारी निकल कर सामने आ रही है जहां पर विराट कोली ने T20 वर्ल्ड कप के बाद कप्तानी छोड़ने का एलान कर दिया है इसके साथ ही उन्होंने जानकारी दी है कि उन्होंने रोहित शर्मा और इसके साथ ही हेड कोच रवी शास्त्री के साथ बादचीत के बाद ये पूरा निर्ने लिया है और उन्होंने बी सी सी आई चीफ जैशाह को पूरी जानकारी दे दी है